हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। साथियों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको Jan Aadhaar card Kaise Download Kare उसके बारे में पूरी प्रोसेस है वो बताऊंगा। जैसा कि साथियों आप सभी को पता है कि अपने राजस्थान सरकार के द्वारा जब से Jan Aadhar Card योजना लागू की गई है तब से लेकर हर एक राजस्थान का निवासी अपना Jan Aadhar card download करना चाहता है। ये Jan Aadhar card है वो ई मित्र से भी डाउनलोड होता है। इसके अलावा आप अपने मोबाइल से भी अपना Jan Aadhar card है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो साथियों इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक पूरी प्रोसेस बताऊंगा, आप अपने मोबाइल के द्वारा Jan Aadhar card है वो डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए साथियों आपको एक मोबाइल ऐप है वो डाउनलोड करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको गूगल ऐप में जाना है या गूगल प्ले स्टोर में आपको जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको लिखना है जन आधार ऐप, ठीक है। जैसे ये जन आधार ऐप लिखोगे तो इस तरह से देखिए नीचे साथियों एक जन आधार की ये जो ऐप है ये आपको डाउनलोड करनी है। अगर आप डायरेक्टली से जन आधार लिखते हो तो साथियों हो सकता है कि ये ऐप आपको सबसे ऊपर ना शो हो, क्योंकि अभी नई नई ऐप है, सर्च में ये नहीं आ रही है, तो आप इसे सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। और इस पर क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद इसे आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। हालांकि मैंने इंस्टॉल कर रखी है, मैं इसको ओपन करता हूँ डायरेक्टली। ओपन करने के बाद साथियों आपके सामने जन आधार ऐप का लुक इस तरह से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर चार ऑप्शन है, एक तो है गेट जन आधार आईडी, एक है गेट डीपीटी डिटेल, एक है गेट जन आधार स्टेटस और एक है गेट ई कार्ड। तो देखिए साथियों यहाँ आपको सबसे पहले आपके पास जन आधार आईडी होना जरूरी है। अब देखिए जन आधार आईडी सबके पास नहीं है, तो इसके लिए हमें सबसे पहले जन आधार आईडी आपको फाइंड करनी है। वो कैसे करेंगे, अगर आपको पहले से नहीं पता है तो आप अपना जो आधार कार्ड है या फिर अपना जो भामाशाह आईडी कार्ड नंबर है और आधार कार्ड नंबर जिसके जो परिवार के जो मुख्य हैं अपने भामाशाह कार्ड के अंदर जो महिला होती है उसके आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ डालने, ठीक है। अगर आपके पास SSO ID और आपकी SSO ID से यदि आपका भामाशाह या आधार कार्ड लिंक है तो आप डायरेक्टली SSO ID पे लॉगिन करोगे ना तो यहाँ से आपका स्टेटस मिल जाएगा। चलिए उसकी जानकारी आगे देता हूं। पहले अपन आधार कार्ड से ही अपनी जन आधार आईडी फाइंड करते हैं। तो आपको यहाँ जन आधार आईडी पे क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद देखिए साथियों आपसे दो तीन चीज यहाँ से ये मांगेगा। क्या मांगेगा, एक तो आपका जन आधार एक्नॉलेजमेंट आईडी मांग रहा है। यहाँ पर आपकी जो भामाशाह एक्नॉलेजमेंट नंबर जो पहले बनाया था आपने भामाशाह, वो आईडी आप यहाँ डाल सकते हैं। दूसरी, आप आधार कार्ड से भी यहाँ अपनी आईडी प्राप्त कर सकते हैं। तीसरी, अपनी जो भामाशाह फैमिली आईडी नंबर है छह अंकों की, उससे भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ आधार कार्ड नंबर से फाइंड करता हूँ। देखिए आप भी आधार कार्ड से ही फाइंड कीजिएगा, क्योंकि ये जो भामाशाह आईडी से कई बार ये गलत भी बता देता है या ये भी कहता है कि नॉट अवेलेबल, नॉट फाइंड, ऐसे भी ये बता देता है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप आधार कार्ड से ही इसे डाउनलोड करें या इसके जो जन आधार आईडी है फाइंड करें। अब देखिए साथियों, मैंने यहाँ आधार कार्ड है वो डाल दिया और नीचे लिखा हुआ गेट फैमिली स्टेटस, नीचे नीचे इस ऐप के यहाँ आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए साथियों इस तरह से आपके जितने भी परिवार के सदस्य हैं उनके मोबाइल नंबर और यहाँ लेफ्ट साइड में उनके जो नाम है वो आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर किसी एक नंबर पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जिस मोबाइल नंबर पे आप क्लिक करोगे, जिस व्यक्ति के सामने, उसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगी। अगर वो ओटीपी आप पर यहाँ नहीं डालोगे तो आपके सामने जन आधार आईडी नहीं आएगी। तो जो भी मोबाइल एक्टिव हो उस मोबाइल पे आपको यहाँ क्लिक करना। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और एक ओटीपी आएगी साथियों, वो ओटीपी आपको यहाँ डालनी है। ओटीपी डालते ही आपके सामने आपकी जो जन आधार आईडी है वो शो हो जाएगी। तो चलिए साथियों, ओटीपी मैंने यहाँ डाल दी, वेरीफाई करता हूँ और वेरीफाई करने के बाद आप देख सकते हो कि स्क्रीन पर आपके सामने 10 अंकों की जो आईडी है वो आपको यहाँ दिखा देगा। अब जैसे ही 10 अंकों के आईडी आपको यहाँ दिखा देता है तो इसे आप लिख लीजिए कहीं, और लिखने के बाद आपको थोड़ा सा पीछे जाना है, इसको ओके कर दीजिएगा यहाँ से। और ओके करने के बाद फिर आपको पीछे जाना है और डैशबोर्ड पे वापस आ जाना। और यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ गेट कार्ड कर सकते हैं या पहले आप अपना स्टेटस है वो भी चेक कर सकते हैं। चलिए गेट स्टेटस आपको मैं यहाँ चेक करके दिखाता हूँ। आप यहाँ पर देखिए अपनी आधार आईडी आ गई है और या फिर अपनी जन आधार आईडी भी अपनी आ चुकी है। तो यहाँ अपन जन आधार आईडी डाल लेते हैं एक बार। मैंने यहाँ जन आधार आईडी डाली है। साथियों आप आधार कार्ड नंबर भी यहाँ डाल सकते हो और गेट स्टेटस पे आप दोबारा दे सकते हो। तो देखिए वापस यहाँ इसका स्टेटस है चेक करके आपको बता देगा। चलिए इसको डाउनलोड करते हैं, वापस डैशबोर्ड पे आते हैं और गेट ई कार्ड पे यहाँ आते हैं और यहाँ पर आपकी जो जन आधार आईडी है वो आपको यहाँ डालनी है। चलिए जन आधार आईडी मैंने डाल दी और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना, मोबाइल नंबर के सामने फिर से ओटीपी आएगी। ओटीपी आने के बाद साथियों आपको वेरीफाई करना है और जैसे ही ये वेरीफाई हो जाएगी तो आपका जो jan aadhar card है वो डाउनलोड हो जाएगा और आपकी स्क्रीन पर है वो शो भी हो जाएगा। तो देखिए साथियों इस तरह से आपका जो jan aadhar card है वो डाउनलोड हो गया और इस तरह से आप इसे प्रिंट भी करवा सकते हो या आप अपने मोबाइल में इसे सेव भी रख सकते हो। तो ये तो है साथियों बिना SSO ID के द्वारा अपना jan aadhar card download करना, ठीक है। अगर आपके पास अपनी SSO ID है तो आप SSO ID के माध्यम से भी अपना jan aadhar card है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके लिए मैं आपको बैक लेकर चलता हूँ, वापस डैशबोर्ड पे चलता हूँ और अब देखिए आप नीचे देखोगे स्क्रीन पर साथियों यहाँ लिखा हुआ SSO ID, ठीक है। SSO ID से अगर आप लॉगिन करोगे ना तो आपको आधार कार्ड वो टाइप करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके SSO ID से आपका आधार कार्ड और आपका भामाशाह कार्ड लिंक है तो ऑटोमेटिक ही आपके जो जन आधार आईडी है आप यहाँ से फाइंड है वो कर सकते हो। जैसे SSO ID से, चलिए मैं आपको लॉगिन करके यहाँ दिखाता हूँ। और मैंने यहाँ SSO ID डाल दी है साथियों, सबमिट करता हूँ और सबमिट करने के बाद आप देख सकते हो कि नीचे जो SSO का लिंक था वो हट गया। अब आप डायरेक्टली यदि गेट आईडी पे क्लिक करोगे ना यहाँ, तो यहाँ से आप डायरेक्टली अपनी जन आधार आईडी डाउनलोड कर सकते हो और या फिर सीधा गेट आधार कार्ड पे अगर क्लिक करोगे तो आपको आधार कार्ड या भामाशाह कार्ड आपको कुछ नहीं लिखना है, डायरेक्टली आपका जो Jan Aadhar card है वो डाउनलोड हो जाएगा। यदि आपके SSO ID से भामाशाह कार्ड लिंक है और आपका आधार कार्ड लिंक है तो ही इस पर ये पॉसिबल है, वरना ये पॉसिबल नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर हमें कोई ओटीपी नहीं लगानी पड़ी, कुछ भी नहीं लगानी पड़ी, डायरेक्टली हम SSO ID से ही अपना जो Jan Aadhar card है वो डाउनलोड कर लिया। तो साथियों इस प्रकार से हम अपना Jan Aadhar card है वो डाउनलोड कर सकते हैं मोबाइल ऐप की सहायता से और SSO ID की सहायता से। अब देखिए साथियों, जो SSO ID का वेब पोर्टल है वहां पर Jan Aadhar card download करने का अभी तक कोई लिंक है नहीं आया है। यदि इस पर लिंक आ जाएगा तो मैं आपको आगे के वीडियो में बता दूंगा। शर्त यह है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि आगे का वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे और ऑल नोटिफिकेशन उसको आप ऑन कर लेना। जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा तो उसकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो SSO ID की सहायता से अपन मोबाइल ऐप से अपने Jan Aadhar card है साथियों डाउनलोड कर सकते हैं। और साथियों मुझे ये भी बताना, क्या आपने अपना Jan Aadhar card download कर लिया है? यदि Jan Aadhar card download करते समय आपको यदि कोई समस्या आ रही है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कीजिए, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स ये तो था Jan Aadhar card download करने की तरीका। साथियों मुझे ये बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। यदि वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी साथियों में शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी घर बैठे अपने Jan Aadhar card को वो डाउनलोड कर सके। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।